डियर यूटूब फैमिली आज की वीडियो में आपको लाइप पुरूब के साथ दिखाऊँगा कि आप अपने आर्वील बैंक के क्रेडिट कार्ड की लिमिट को कैसे इंक्रीस कर सकते हैं इसके साथ साथ मैं आपको अपना personal experience भी share करना चाहूँगा क्यों मुझे ऐसा offer इतनी जल्दी और कैसे मिल गया मैंने क्या-क्या tricky अपनाई थी और आप क्या-क्या अपना सकते हैं उससे आपके भी limit increase हो सकती है सो दोस्तो वीडियो को एंड दा जरूर देखिएगा और एक like तो कर दीजिएगा सो चली मैं आपको like proof के साथ सारा process दिखाता हूँ दोस्तो इसके लिए हम चलेंगे rbl my card application में इसे आप play store डाउनलोड भी कर सकते हैं और इसको आप latest version में update जरूर कर लिजिएगा तब आपको यहां पर offer कर दिया जाएगा अगर होगा तो अगर आप offer के लिए आपको सो कर दिया जाएगा अगर नहीं आया होगा तो नहीं सो किया जाएगा जैसा कि मेरे पास यह offer आया हुआ उपर आप देख सकते हैं लिखा हूँ increase your credit limit उपर अभ्यान से देखिएगा यहां पर बिल्कुल साफ लिखा हूँ यानि कि जो यह limit बढ़ेगे इसके उपर कोई भी चार्जस नहीं लगाया जाएगा ऐसा नहीं है कि अगर में इस limit को बढ़ाता हूँ या मेरों को यह offer दिया गया है तो इसके उपर कोई चार्जस भी लगेगा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है ठीक है जो हमने यहां पर क्लिक क सब्सक्राइब करते हैं तो अगर आप देखेंगे आपके सामने मैसा जाता है ओसम यो क्रेडिट लिमिट है इसके इसके लिमिट कर दिया है इसके लिए कोई ऐसा नहीं है कि आपको वेट करना पड़ाएगा 24 गंटे 48 गंटे या और कुछ तो ऐसा यहां पर बहुत हीजी है आप जाईए बिलुकुल इसलिए आप अपने ओफर को चेक करिए आपको लगता है कि आपको पास ओफर दिया गया है तो सेंपल से जाके आ अपने अकोडिंग कर पाएंगा आपको जुरूरी नहीं है कि वहां पर आपको कितना अपने साफ सेट कर लीजिए 50-60 जितना भी आपको लिमिट दी गई होगी उसके अंडर में आप सेलेट कर पाएंगा उससे अपर नहीं जा सकते है ठीक है जैसा मेरा 49,000 पहले था मुझ कर सकते हो इस सारा कुछ में आगे आपको वीडियों बताने वाला हूं वीडियो को पूरा कंटीनूर जरू देखिएगा तो दोस्तों आपने देखा हुआ कि इस तरीके से मैंने अपने लिमिट को इंक्रीज किया तो दोस्तों आपको बता देना चाहता हूं यह ओफर मेरो क्लियर करने वाला हूं और कौन-कौन से तरीके हो सकते हैं जिसके वज़े से ऐसा ओफर आपको जल्दी मिल जा जिसमें आपके लिमिंट को इंक्रिस किया जा सके हैं सो दोस्तो सबसे पहला पॉइंट यह बनता है कि अगर आप अपने क्रेडिर कार्ट का यूज अच्छे से की दिये यूज करने का मतलब हो हर महीने जब बिल जनरेट होता है तो हर महीने कुछ नो कुछ इस पेंड किजिए ऐसा मैं सुचिए नहीं यार इस महीने मैंने यूज कर लिए आगले मैंने दो महीने यूज ही नहीं करूँ बिल तो हर महीने जनरेट होता है तो कुछ न कुछ उसका यूज करते रही है इससे क्या होगा आपको बैंक की निगाहों में रहेगा कि आप एक्टिव कस्टमर हो और आप रेगुलर उसका यूज कर रहे हो यह चीत तो यह होना चाहिए दूसरा पॉइंट दोस्तों यह है कि जब भी आपका बिल जनरेट होगा तो आप ध्यान रखिएगा आप किसी भी कंडिशन में minimum due amount को पे नहीं करेंगे आप पूरी पेमेंट को करेंगे क्योंकि जब आप पूरी पेमेंट को करते हैं और भी टाइम से पे करते हैं तो बैंक की निगाहों में रहता है कि आप इंकरिस किया जाएगा तो आप उसका और ज्यादा इस्तमाल करेंगे और भी ज्यादा उसका टाइम से बिल पे करेंगे जिसमें कि उनका वेनिफिट होगा उसके साथ साथ उस लिमिट को और अच्छे साप यूज करोगे ठीक है तो आप किसी भी कंडिशन में मैंने minimum due पे क फरेकिन इसमें प्रवलम भी हो सकती है आपको मैं आको पहले वी खिलियर करक चलते हम वहालंग मैंने पहले पता आहाँ देखिए मैंने क्रेद कार्ड की लिमिट को क्रेडिर काड के लिए क्यों ऐसा कहते है तक कि आपका जो क्रेडिट सिविल स्कोर है और डाउन ना हो जाए ठीक है इसमें डाउन होने के बहुत चांसेस होते हैं अगर आप 30 परसंट से उपर ज्यादा यूज करते हैं अगर हम इसे लिमिट बढ़ा के देते हैं तो हो सकता है और ज्यादा यूज करेगा और ज्यादा यूज करेगा और ज्यादा यूज करेगा हो भी करें सीज मैंने किसी भी किसी अमांट को मैं ने कर्णवाट वहाँ पर वहां पर व Under बहुत सारे आसे तरीकफित मिलता हो सकता में किसी समय अइसा सकता मैं बिल भी पे कर पाँ वहाँ पर उनको शारुस लगा उनको भी उससे कमाने मिलेगा लिमिट ज़्यादा रही जाधा करण बहुत सारे मात्र होते हैं तो 91 परणक जो मैंने यूज किया तो तो इसी भी आपको देखते हुए क्रेडिट कार्ट के मतलब आर्बिल बालो ने मेरों को लिमिट इंक्रिस करने का ओप्सन देदी पहले तो लेकिन इसमें आपका सिविल रिक्मेंडेट नहीं करूंगा आपको इसी को किजिए क्योंकि यह चीज़े बिल्कुल सही नहीं है लेकिन अगर बैंक की निगाहों से देखें आप वहीं की रिपोर्ट वाली बात है कि आप अच्छा सा यूज कर रहे हैं अच्छा ताइम स सब्सक्राइब करें तो मैं तीसरा आपको बहुत रिक्मेंडेट नहीं करूंगा यह आप अपने रिक्स पर कर सकते हैं बागी जो दो है उसको आप बिल्कुल फोलो कीजिए हर महीने बिल्कु जनरेट करवाई है कुछ नहीं कुछ अमांट को स्पेंड कीजिए दूसरा कि सब्सक्राइब करें तो दोस्तों अगर आपके पास लिमिट इंक्रीज करने का ओफर आया हुआ है और आपका लिमिट पहले कितनी थी और अब कितनी हुए प्लिस जुरू बताईएगा मेरे पास बहुत ज्यादा नहीं हुआ सिर्फ 17-18,000 रुपे की लिमिट इंक्रीज लगता बाइब